नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अमित। आज अपने चैनल के माध्यम से आप लोगों के साथ मैं एक अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहता हूँ। दोस्तों, आप लोगों की गली में या घर के आसपास स्ट्रीट डॉग्स तो होंगे ही। तो दोस्तों, आप लोगों ने देखा होगा कि उन जो गली के कुत्ते होते हैं उनको कई बार चोट वगैरह लग जाती है। बाद में जो उनके घाव होते हैं उससे कुछ समय बाद दुर्गंध आनी शुरू हो जाती हैं, उस पर कीड़े पड़ जाते हैं और अंत में ये होता है कि वो जो कुत्ते हैं बच भी नहीं पाते हैं। और जब उनसे दुर्गंध आती है उनके घाव से तो लोग उनको खाना वगैरह दूर भी भगाते हैं कि ये लोग पत्थर भी मारते हैं। तो दोस्तों, हम क्या करें कि जिससे जो ये कुत्ते हैं ये बच सकें, क्योंकि हम लोगों को इन कुत्तों के प्रति भी कुछ ना कुछ मानवता दिखानी चाहिए। तो दोस्तों, मैं आज एक आप लोगों के साथ अपना एक एक्सपीरियंस शेयर करना चाहता हूँ। दोस्तों, हमारी घर से तीन चार घर छोड़कर एक डॉग था, स्ट्रीट डॉग। वो जो स्ट्रीट डॉग है उसका नाम बिल्लू है। वैसे लोग उसे कालू भी कहते हैं, लेकिन मैंने ही नाम रखा है बिल्लू। उसके सिर पर एक बार एक घाव लग गया था और चोट भी ऐसी कि जैसे उसका सर खुल सा गया था। तो ये हालात हुआ कि लोगों ने उसको दूर भगाना शुरू कर दिया। उससे बहुत ही गंदी दुर्गंध आनी शुरू हो गई और उसके सिर पर छोटे छोटे कीड़े पड़ गए। तो फिर मैंने सोचा कि क्या करूं। फिर मैं एक केमिस्ट शॉप गया, उनको मैंने ये बात बताई। उन्होंने मेरे को एक एंटीबायोटिक और एक पेन किलर दी, दो टैब पत्ते दिए। तो वो कहा कि ये टैबलेट्स उसको खिला दो। तो मैंने रोज़ दूध लिया और उसमें एक डबल रोटी डालकर सुबह शाम और उस टैबलेट्स को दोनों को पीस कर मैंने देना शुरू किया। तो पाँच दिन हो गए और मुझे लगा कि शायद पाँच दस परसेंट इम्प्रूवमेंट हुई, कोई ख़ास नहीं हुई। तो मुझे कई लोगों ने भी कहा, कहते कि भाई ये जो डॉग है ये बचेगा नहीं, आप व्यर्थ व्यर्थ ही कोशिश कर रहे हो। मेरे घर वालों ने भी मुझ पर काफ़ी गुस्सा किया कि भाई तेरे को कोई बीमारी लग जाएगी तो कुत्ते से दूर रहे, बहुत ज़्यादा दुर्गंध आ रही है।
तो मैंने कहा, चलो, कोई नहीं। फिर मैंने जब वो मेडिसिन पाँच दिन बाद ख़त्म हो गई, फिर मैं दोबारा एक केमिस्ट शॉप गया। वो हमारे गाँव में एक एक मेरे घर के पास भी केमिस्ट शॉप है। तो वहाँ पर एक डॉक्टर साहब की शॉप है। वैसे वो डॉक्टर इंसानों के हैं, पशुओं के नहीं हैं, लेकिन वो खड़े थे तो मैंने उनसे वैसे ही पूछा, मैं क्या ऐसे ऐसे करके समस्या क्या करें? तो उन्होंने कहा कि एक ना जख्म सुखाने वाला स्प्रे होता है। वो बेसिकली लोग गायें या जिन्होंने घोड़े पालते हैं, वो लोग लेते हैं। कहते हैं वो इसके सर पे डालो, अगर डाल सकते हो तो। तो ये और दिन में तीन बार डालना, देखना फ़र्क पड़ेगा। फिर मैंने वो भी ले लिया। फिर मैंने उसको, उसके रोज़ वो जो टैबलेट सुबह शाम मैंने उसको दूध में डबल रोटी मिलाकर देना शुरू किया और वो स्प्रे करना भी दिन में तीन बार शुरू किया। काफ़ी कठिन था स्प्रे करना क्योंकि वो स्प्रे देख के भागता था तो मैं उसको पहले दवाई खिला देता था, उसको पीस कर दूध में डबल रोटी के साथ, बाद में उसको मौका देख के स्प्रे करता था। ये करते करते ये पच्चीस दिन हो गए। लेकिन ये बात हुई कि वो जो डॉग है, पच्चीस दिन बाद एट्टी परसेंट के आसपास क्योर हो गया। और जब मैं उसका ट्रीटमेंट कर रहा था, तब ये हालात थे कि लोग मुझे कहते थे कि भैया दूर रह लो इससे, इसे इसने बचना नहीं है। मेरे चाचा का बेटा भी कह रहा था कि भाई आप ये बचेगा नहीं। इवन कि यहाँ तक भी हुआ कि एक मुझे बहुत बुरा लगा कि एक छोटा सा बच्चा था तो मैं उसको, मैं उस पर स्प्रे करने जा रहा तो मुझे एक गुस्से में बोला, अंकल इसे हटाओ यहाँ से। बहुत बुरी तरह गरज के बोला। तो थोड़ा मुझे इंसल्ट भी फील हुई, मैंने कहा कोई नहीं। लेकिन कहते हैं ना कि कोशिश करने वालों की हार नहीं होती है। वो जो डॉग है, वो ठीक हो गया। और आज ये है कि जब मैं अपने घर से बाहर जाता हूँ, वो डॉग आता है मेरे पास और वो इस तरह बोलता है, वाह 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 वाह, जैसे कोई इंसान बात करते हैं, मुझसे बात करने की कोशिश करता है। हो सकता है उसे लगता होगा कि मैंने उसका इलाज किया है, मैं बच पाया हूँ, मैं भी। चलो दोस्तों, बस मैंने आपसे यही बात शेयर करनी थी कि वैसे मैंने दोस्तों एक वीडियो बनाई थी जिसके अंदर जो मैं मेडिसिन्स मैंने उस डॉग को दी, उसके बाद भी कई डॉग्स और हैं। उस एक का नाम मोजो है, एक का नाम गोलू है, एक का नाम कालू है। अब ये जो सारे डॉग्स हैं, ये क्या है कि इनकी अगर ज़रा सी भी तबीयत ख़राब होती है, ये लोग मेरे पास आते हैं कि कि चलो यहाँ से हमें इलाज मिल जाएगा, और वो डॉग्स मुझसे सब बहुत ज़्यादा लगाव करते हैं। तो मैंने दोस्तों एक वीडियो बनाई थी, उसके अंदर मैंने जो जो मेडिसिन मैं उनको देता हूँ, मैंने उसमें प्रिस्क्राइब किया था, तो वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा था। फिर मेरे एक जो दोस्त हैं, उसने कहा कि भाई ऐसा है कि you are not a veterinary doctor, आप पशुओं के डॉक्टर नहीं हो, आप ऐसे करके देखो इंटरनेट वगैरह पे, यूट्यूब पे ऐसे करके आप मेडिसिन प्रिस्क्राइब करना ठीक नहीं, किसी को कोई दिक्कत भी हो सकती है। तो दोस्तों मैं अपना सिर्फ एक एक्सपीरियंस शेयर करना ये की कि आप कभी भी किसी को ऐसे डॉग को देखें तो आप लोगों ने बड़ा ही सिंपल है, एक एंटीबायोटिक और एक पेन किलर, ये आपको सब दे देंगे। लेकिन आपने साथ में जो जख्म सुखाने वाला एक स्प्रे होता है, आप देखना कि वो एक स्प्रे होगा जिसके ऊपर एक गाय की की फ़ोटो बनी होती है। जनरली जिन लोगों के घर में पशु होते हैं, गायें वगैरह होती हैं, तो उनको पता ही होता है कि वो कौन सा स्प्रे है, वो ज़रूर लीजिए। हाँ, अब एक बात और शेयर करनी है। एक मेरे यहाँ डॉग है कालू कालू, वो भी स्ट्रीट डॉग है। वो करता क्या है कि वो जब मैं पीस कर मेडिसिन उसे भोजन में देता हूँ तो वो भोजन खाता नहीं है। अब मैं क्या करूँ, उसका भी एक सोल्यूशन है कि इसी साल्ट का एक लिक्विड भी मिलता है, तो आप जो एंटीबायोटिक का लिक्विड और उसका पेन किलर भी लिक्विड की शीशी मिलती है, वो लेके वो भी एक एक ढक्कन दे सकते हैं। बाकी वो आप स्प्रे कीजिए। तो दोस्तों इससे किसी ना किसी स्ट्रीट डॉग की जान बच सकती है। और बाकी जो मैंने वीडियो बनाई थी वो मैं अब नहीं अपलोड करूँगा, क्योंकि हो सकता है कि ये सारे अडल्ट डॉग थे, किसी का डॉग छोटा भी हो सकता है, साइज़ भी छोटा हो सकता है, तो हो सकता है कि उसके लिए ज़्यादा मात्रा हो जाए मेडिसिन की। बाकी आप ये केमिस्ट शॉप से या किसी डॉक्टर से कंसल्ट कीजिएगा। और दोस्तों एक बात और कि अगर किसी गली के डॉग पे कोई ऐसा जख्म वगैरह दिखता तो प्लीज़ उसे मारिए ना, पत्थर वगैरह ना मारिए, और कोशिश कीजिए कि उसको आप वो मेडिसिन डाल के दें। देखिए अगर वो क्योर हो गया तो आपको बहुत सुकून मिलेगा। वो एक डॉग बिल्लू था, मुझे बहुत लोगों ने कहा कि ये नहीं बचेगा, इसके कीड़े पड़ गए, मैंने पड़ी भी देखे थे, लेकिन वो आज जीवित है। तो दोस्तों प्लीज़ जैसा मैंने आपको ये एक सुजेस्ट कर रहा हूँ ट्रीटमेंट, सब लोग कीजिएगा, जो खासकर जो डो जो एनिमल लवर हैं या डोगर डॉग्स लवर हैं। और दोस्तों आप लोगों को ये मेरी जो जानकारी और जो एक्सपीरियंस है आप लोगों को कैसा लगा दोस्तों प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। और अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे मेरी भविष्य में आने वाली वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंच सकें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।